ओम शांति। आज 14 सितंबर 2021 है। भक्ति मार्ग में दर्शन का बहुत महत्व है और ज्ञान में भी बाबा ने हमें बताया है कि हमारी दृष्टि का क्या महत्व है। दृष्टि से देखना या दृष्टि से दूसरे को अनुभव कराना, इन दोनों ही चीज़ों का महत्व हमने ज्ञान में समझा है। तो आइए जानते हैं इसी के बारे में बाबा के Avyakt Ishare. मेजॉरिटी भक्तों की इच्छा सिर्फ एक सेकंड के लिए भी लाइट देखने की है। इस इच्छा को पूर्ण करने का साधन आप बच्चों के नयन हैं। इन नयनों द्वारा बाप के ज्योति स्वरूप का साक्षात्कार हो। यह नयन नयन नहीं दिखाई दे, लाइट का गोला दिखाई दे। कहा जाता है कि इस शरीर से जो भी हम शक्ति दूसरे में ट्रांसमिट करते हैं उसके तीन मुख्य सोर्स होते हैं। जैसे छोटे होते हैं वो बड़ों के पाँव छूते हैं ताकि पाँव के द्वारा वो एनर्जी ले सके। बड़े जो होते हैं वो छोटों के सर पे हाथ रखते हैं क्योंकि हमारी हथेली हमारे हाथ से भी एनर्जी हम ट्रांसमिट कर सकते हैं। और तीसरा और सबसे पावरफुल साधन जो बाबा ने हमें स्पष्ट किया है वो है हमारे नयन। हमारे नयन ही हमारे अंदर की स्थिति को दर्शाते हैं। इन नयनों द्वारा ही हम हर चीज़ को देख पाते हैं और परख पाते हैं। इन दृष्टि का महत्व इतना है जो बाबा ने बताया, इस समय हमारी दृष्टि बाबा का साक्षात्कार कराए। इसका अर्थ है जब हमारे मन की अवस्था बाप समान होगी तो वो अवस्था हमारी दृष्टि से झलकेगी और दूसरों को बाबा का साक्षात्कार होगा। ये दृष्टि ही देह भी देख सकती है और ये दृष्टि ही जब दिव्य बन जाती है, यानी कि अंदर की स्थिति हमारी आत्मा की बन जाती है, तो हमें सामने देह देखते हुए भी नहीं लेकिन आत्मा दिखाई देती है। और ये आत्मिक स्थिति का अभ्यास जब हम केवल मन से नहीं लेकिन नयनों से भी करेंगे तो उसका रिजल्ट है हमारे सतयुग में इतनी शक्ति होगी जो दृष्टि से हम नए वंश को जन्म दे सकते हैं। सृष्टि की शुरुआत इसीलिए दृष्टि से कही गई है। जैसी दृष्टि वैसी ही सृष्टि। दृष्टि का एक अर्थ यहाँ पर दृष्टिकोण भी है। तो इसलिए अपने दृष्टि को हम जितना ज़्यादा निर्मल बनाते जाएंगे, जितना अपने दृष्टिकोण को हम ज्ञान युक्त करते जाएंगे, और जितना हम अपने इन नयनों को सात्विक बनाते जाएंगे, क्योंकि बाबा मुरलियों में कई बार कहते हैं कि सबसे ज़्यादा धोखा देने वाली कर्मेंद्रिय भी ये नयन ही है। तो जब हमारे सबके ब्राह्मणों के नयन हमारे आंतरिक स्थिति को, बाप समान स्थिति को दर्शाएंगे और सबको बाबा का साक्षात्कार होगा, तब जो गायन है भक्ति का, जहाँ देखूं वहाँ तू ही तू, तब ये सार्थक होगा। और यही नयन उड़न खटोले बनकर आत्माओं को मुक्ति का रास्ता दिखाएंगे। ओम शांति।